माफियाओं को कांटा लगने पर दर्द कुछ राजनेताओं को भी होता है, anil viz ने कहा। जब देश में इमरजेंसी लगी थी और मौलिक अधिकारों का हनन हुआ था, तब शरद पवार क्यों नहीं बोले, anil viz ने कहा। शरद पवार जी, आप कहां थे जब मौलिक अधिकारों को बुलडोजर से कुचला गया था। हरियाणा के गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री anil viz ने बुधवार को atiq ahmad की हत्या व कानून व्यवस्था को लेकर किए जा रहे सवालों पर विपक्षियों को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा, कुछ राजनेताओं को माफिया के साथ प्रेम है। अगर माफिया को सुई या कांटा लगता है तो दर्द इन राजनेताओं को होता है। anil viz बुधवार को अंबाला में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने विपक्षी पार्टी द्वारा उठाए गए सवाल सत्ताधारी ताकतें संविधान और कानून की अनदेखी करेंगी तो हम गलत रास्ते पर चले जाएंगे का जवाब देते हुए कहा कि शरद पवार जी इमरजेंसी में लोगों को दोनों से उठाकर जेलों में ठूस दिया गया था। इमरजेंसी के समय में दोनों सभी लोगों को जेलों में ठूस दिया गया था, तब शरद पवार जी कहाँ थे? शरद पवार जी, आप कहाँ थे जब मौलिक अधिकारों को बुलडोजर से कुचला जा रहा था? पवार जी, आप तब भी राजनीति में थे और तब यह ज्ञान इंदिरा गांधी को क्यों नहीं दिया? विज ने कहा, जो कुछ हो रहा है कोर्ट के माध्यम से हो रहा है। कोर्ट में हर आदमी को अपनी बात रखने का अधिकार है। कोर्ट सबके पक्ष सुनने के फैसले दे रही है। atiq ahmad और उसके भाई की हत्या पर यूपी कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि चौराहे पर तो तालिबानी मारे जाते हैं, ये लोग तालिबानी हुकूमत नहीं, यहाँ तालिबानी हुकूमत नहीं चलेगी। इसका जवाब देते हुए हरियाणा के गृह मंत्री anil viz ने कहा कि कुछ राजनेताओं की माफियाओं के साथ प्रेम प्रसंग है।